हालो दोस्तों आप लोग कैसे हैं उम्मीद करता हूं आप लोग ठीक होंगे दोस्तों आज हम लेकिया है टाउजर पैंट हाफ गेट इस वाली और इसकी कमर है जो रील कमर है वो 36 इंच है तो उन्हें लाश्टिक वाली 28 इंच कमर रखी है और इस तरह से हम पूरेंगे उपर इस तरह से लाकीर लेंगे पहले काृफ ऑख गया है और उसके बाद में सब्धो इंच पर रहे जिसन सान लगाना यह पाकिट का निसान है और पाकिट की जो गिप्न रहेगी जग है बो शवाचैंज प्र गया और उसके आधस इसका आसन का हम आउंक कर निकला कि छान और नीचे मंने साड़े 10 इंच रखा है और इसमें 2 इंच हमने प्लेस किया है और इसके बाद इस निसान से इस निसान को इस तरह से मिला लिया है यहाँ पर हमें रांड देना है रांड दे दिया है होग कर और इसकर रहाएगे साडेचा इंस रहेगी तो हमाद्र शाड़ शंक सींच रखी है ₹ 6 इं नीचए फोल्ड्री के लिए थे 2 इंच छोड़ा कप्ड़े को अरब कहने रांग पे नापेंगे और मौरी नापेंगे, मोरी और 먼 हां के बीच ऊपनिसान लगा के लिए हमने लगाने के लिए और इस तरह से बीचोई इसंटर पर एक नंसान लगाया है मोरी का इस तरह से अ यह हमने लगी लिया है और यहां से हम इस पट्री से डाल देंगे इसमें इस तरह से यह हमने डाल दे दिया है और यहां पर मैं अधा इंच डाउन रख रहा है सामने को उसके वाद रांग नापेंगे रांग मारी साले 24 इंच रहेगी और मोरी मारी 12 इंच रहेंगी तो यह तरह से हम चेक करेंगे नापको साले 24 इंच आगे आए दोस्तो इसको यहां से कटिंगे इस तरह से कटिंगे यहां से और इस तरह से कटिंगे इसकी कि दोस्तों यह सामने वाले पले की कटिंग हो चुकी है और यहां से मैं पाकेट की जगे से कटिंग कर देंगे और यह हमारे सामने वाले पले कट चुके हैं टाउजर के अब हम कुटके लगाएंगे नीचे और यहां पर प्लेट पड़ेगी दोस्तों तो पिज्वी सेंटर पर हमने प्लेट का निशान लगा लिए है इस तरह से आदे में लगता निशान तो आदे पर लगा लिए हमने और इसे एक साइड से रख लेंगे यह कट चुका हैं टाउजर अन ते सामने वाले पले और आप हम बैक साइड को काटेंगे दोस्तों तो इसके लिए मैं इसी कबड़े को इस तरह से कॉल ना हैं और सकी उपर से मैं आदे अधिवी पहलने पले इस तरह से और यहां से इस तरह से रख लेंगे हम और यहां से दो इंच रखेंगे यह बने लाश्टिक के लिए इस तरह छोड़ा है बैक साइड में क्योंकि पीछे लाश्टिक रहेगी और आदे आगे की और बैल्ट लगेगी तो हम दो इंच छोड़ा है इसमें इस तरह से और उसके बाद में एक अमरकार साथ लगाया है नौश्व शक्तिस इंच तो इसमें थीन इंच प्लस किया है और यहां पर भी हम थीन तरह कि प्लस निंचन लगाएंगे पहले तो रांग को चेक करेंगे तो जहां से रांग आ रही है वहां पर निंचन लगाएंगे उसके बाद जिसमें तीन इंच प्लस करके देख रहे हैं तो वह बाबर आ रहा है और डेढ़ इंचे में नीचे की और प्लस करना है इस तरह से यह निसान लगा लिए हमने और इससे हम ढाल देंगे इसमें इस तरह से और यहां पर भी में ढाल देना है यहां पर मैं राउंड निकालना है तो राउंड में निकाल लेंगे इस तरह से और अब कर देंगे इस तरह से दोस्तों इसकी लंभाई जो थी वो 36 थी और कमर रियल कमर थी वो 36 इंच और इस기 जो हमने कमर रखी भेहाँ 30 इंच है, इसमें 1.0 am जाना रहेगी और दोस्तो राग इसकी जो रिएल थी वो 20 इंच थी तो हमने इसमें 24 इंच रखी है और इसकी मूरी जो है, वो 12 इंच रहेंगी दोस्तो और इसकी जो लटक रखी है वो ग्यारा इंच रखी है क्योंकि फिटिंग की इस पैंट चाहिए थी तो फिटिंग किये और इस तरह से बने कटिंग कर लिए इस तरह से दोस्तों कटिंग हो गई है हमारी और यह उन्हें बैक साइट में भी निसान लगा लिया प्लेट का देखिए दोस्तों यह कटिंग हो चुकी है अब हम इसमें लागाने के लिए जो पाकेट लगेंगी वो उसकी कटिंग करेंगे तो यह बचा हुआ कबड़ा होता है सिगा तो इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद इसकी लंबाई जो है पाकेट की वो तेरा इंच रहेगी और यहां से हम डारेटली काट लेंगे यह 13 ती तो इसकी जो चूड़ाय थी दोस्तो बोम ने 6.5 तक रखिये देखे दोस्तो यह 13 लंबाईए और 6.5 तक इसकी चूड़ाय थी तो यह पाकेट मारे कर चुके दोस्तों अगर आपने यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो यह नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बाइद वस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ